सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास Android मोबाइल है और आपको आपके मोबाइल में flickering से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, आपकी स्क्रीन जो है फ्लिकर कर रही है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से आपके कलर्स चेंज हो रहे हैं, बार बार स्क्रीन जो है लाइट ज़्यादा आती है कम आती है, कुछ इस तरह से आपको शो कर रहा है आपकी स्क्रीन के अंदर। आपका मोबाइल अगर गिरा नहीं है तो आज की वीडियो में आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। यहाँ पर छोटी सा छोटा सा ही मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, उसका अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपका मोबाइल गिरने से, अगर आपके मोबाइल गिरने के बाद कुछ इस तरह से फ्लिकर करने लगा है तो भी आप एक बार ट्राई करके देख लीजिएगा, अगर होता है तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर आपका मोबाइल कुछ भी यहाँ पर हुआ नहीं है, आपके पॉकेट में या फिर आपके हाथ में ऐसा फ्लिकर करने लगा है, तो उसका सोल्यूशन आज की वीडियो में है। तो इस वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर जो है ये मोस्टली प्रॉब्लम गिरने के बाद तो हार्डवेयर में हो जाती है, नहीं तो सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। वो कैसे सॉल्व करेंगे एक एप्लीकेशन की वजह से मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि अगर उनको ये प्रॉब्लम आ रही है उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउज़र में आना है। क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद एक एप्लीकेशन को सर्च करना है। ये रही ओलेड सेवर। आपको जो है क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। किसी भी वेबसाइट से आप इंस्टॉल कर सकते हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स आपको देखने को मिल जाएंगी। अगर आप यहाँ से नहीं करना चाहते, अगर आपके पास एम आई का मोबाइल है तो यहाँ पर गेट ऐप्स पर आइएगा और यहाँ पर आप सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी। तो कई बार होता क्या है कि आप इसको क्रोम ब्राउज़र से इंस्टॉल करते हैं तो कई बार होती नहीं है। जिसके पास एम आई का मोबाइल है तो यहाँ से आप कर लीजिएगा। यहाँ पर इसको गेट कर दिया मैंने, ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुकी है गाइज, इंस्टॉल हो चुकी है। अब इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर इसको कैसे चलाना है, कैसे यूज़ करना है वो मैं आप, आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। यहाँ पर कुछ इस तरह से आपके सामने लिखा आएगा वॉच द विजार्ड, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है, फिर से नेक्स्ट, इसको नेक्स्ट नेक्स्ट करते रहना है जब तक आपको यहाँ पर नेक्स्ट शो हो रहा है। देख सकते हैं नेक्स्ट यहाँ से चला गया है। अब आपको क्या करना है, ऊपर अनेबल सर्विस लिखा हुआ है, इस अनेबल सर्विस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ चुका है अलाउ मॉडिफाइंग सिस्टम सेटिंग, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देन बैक आना है। बैक आने के बाद फिर से अनेबल सर्विस, इस पर आपको फिर से टैप करना है। टैप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ये ऑप्शंस आ जाएंगे। अब यहाँ पर डाउनलोडेड ऐप्स है, इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद ओलेड सेवर है, यहाँ पर यहाँ पर ऑफ है, इस पर क्लिक करिएगा। OLED saver use, OLED saver है, इसको यूज़ करने के लिए इस पर ओके कर दीजिएगा। कुछ इस तरह से आपके सामने ये पेज आएगा। यहाँ पर जो है ओके में इसको यहाँ पर काउंटिंग हो रही है, इसको पूरा होने देंगे, देन इसको ओके कर देंगे। यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे, I am aware of the possible risk और ओके कर देंगे। यहाँ पर कुछ इस तरह से ओके करने के बाद बैक आना है।
बैक आने के बाद आप कुछ इस तरह से उसी पेज पर आ जाएंगे। अनेबल सर्विस अभी भी नहीं हुई है तो एक बार फिर से आप इसको टैप कर दीजिए। जैसे ही टैप करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से स्क्रीन चेंज हो जाएगी और आपकी flickering की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। जैसे इसको अनेबल करेंगे तो आप अपने मोबाइल को एक बार ऑन ऑफ करके भी देख लीजिएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी ये सब करने के बाद। तो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all, take care.